गुल्मॉर्णी स्टुडेंट्स मैं अभ्लेस्टिवास्ताओं आज आपको इंग्लिश लिटरेचर में एक न्यू चैप्टर पढ़ाने जा रहा हूं जिसका नाम है तुरुद्फुल्ट नैस यानि सत्त्ता ये एक ऐसी स्टूरी है जो महाराश सिवा जी जो महाराश के राजा थे उन पर आधारित है इसमें एक लड़के की कहान है उस लड़के का नाम मालो जी था मालो जी सिवा जी को मारना चायता था लेकिन जब मारने के लिए वो उनके महल में पहुँचा तो वो पकड़ा गया लेकिन पकड़े जाने के बाद जब राजा के पास वो पेश किया गया तो उसने कौन कौन सी बाते करी और उसकी बातों से खुद माहराज भी प्रभावित हो गयते और उनके उस लड़के को फिर छोड़ दिया लेकिन क्यों छोड़ दिया उसकी कौन सी बातों को वो इतना प्रभावित हो गयते ये सब बातों को जानने के लिए पहले आपको मैं ये लेसन रीड करवा हूँग Once upon a time छत्रपती सिवा जी वास स्लीपिंग इन हीज रूम एक बार की बात है छत्रपती सिवा जी अपने कमरे में सो रहे थी A boy of 12 years tiptoes in his room एक लड़का जो करीब 12 साल का था चुप चाप दबे पाउं उनके रूम में आया He took out a sword to kill सिवा जी उसने सिवा जी को मारने के लिए तलवार निकाली As he raised his hand to kill सिवा जी ताना जी held his hand from behind As he raised जैसे ही उसने सिवा जी को मारने के लिए हाथ उपर उठाया ताना जी जो उसके पीछे थे उन्होंने उस लड़के का हाथ पकड़ लिया ताना जी had seen that boy entering the palace so he came behind him जब वो लड़का महल में घुसा था तब ही से वो उसके पीछे थे He wanted to see what the boy was going to do वो देखना चायते थे कि लड़का कहां जाता है और क्या करता है Hearing the noise सिवा जी woke up and asked him सोर सुनकर सिवा जी जाग गए है और पूछा Who are you? तुम कौन हो? Why did you come here? तुम यहां क्यों आए हूँ? The boy said लड़के ने कहा My name is Maloji मेरा नाम Maloji है I have come to kill you मैं आपको मारने के लिए आया हूँ सिवा जी asked सिवा जी ने पूछा Why do you want to kill me? तुम मुझे क्यों मारना चाहते हूँ? What wrong have I done to you? मैंने तुमाए साथ क्या बुरा किया है? The boy replied No, you haven't done anything wrong लड़के ने उत्तर दिया नहीं आपने कुछ भी बुरा नहीं किया है But my mother is sick and hungry for many days मेरी मा बीमार है और भूखी है कई दिनों से We are very poor हम बहुत गरीब है Your enemy सुभाग राय told me that if I kill you he will give me money आपका जो सत्तु है सुभाग राय उसने मुझसे कहा था अगर मैं आपको मार दूँ तो he will give me money तो वो मुझे धन देगा Hearing this ताना जी गोट एंग्री ये सुनकर के ताना जी क्रोधित हो उठे He threatened the boy and said उन्होंने लड़के को धंकाया और कहा You were going to kill the king of Maharashtra You were going तुम महराश्ट के राजा को मारने जा रहे थे Now you get ready to die अब तुम मरने के लिए तयार हो जाओ The boy was not fronted लड़का डर नहीं रहा था He said to Sivaji उसने Sivaji से कहा I am not scared of dying मैं मरने से नहीं डरता हूँ But I am worried about my mother लेकिन मैं अपनी मा के लिए चिन्तित हूँ She might be waiting for me वो बेसबरी से मेरा इंतजार कर रही होगी She is sick and hungry वो बीमार है और भूखी है You please allow me to go home once आप मुझे एक बार घर जाने की अनमती दे दे I will meet her मैं उससे मिल लूँगा Take her blessing and come back soon और उसका आसिरवाद लेकर के जल्द ही बापस आऊंगा I tried to kill you मैंने आपको मारने की कोशिस की So you should kill me इसलिए आप मुझे भी मार सकते हैं This is right ये सही है But please give me some time पर कृप्या मुझे कुछ समय दे दीजिए Student आज की स्टोरी मैं यहीं पर खतम कर रहा हूं यानि आज का लेसन मैं यहीं तक ही पढ़ा रहा हूं अपनी next वीडियो में मैं आपको इसके आगे का लेसन पढ़ाऊंगा इसलिए आज के लिए इतना ही Thank you